स्वागत है दोस्तों आप सभी का आज की इस नई वीडियो में। आज हम देखेंगे क्लास 11 हिस्ट्री का न्यू कोर्स 2021 और 22 के अकॉर्डिंग टर्म फर्स्ट का चैप्टर 3, जिसका नाम है तीनों महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। तो बच्चों आज की इस लाइव सेशन में हम इस चैप्टर से संबंधित जितने भी most important MCQ question answer होंगे वो सभी डिस्कस करने वाले हैं। तो इस लाइव सेशन को, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि वो भी जुड़ जाएं इस लाइव सेशन के साथ में और वो भी इस चैप्टर से संबंधित जो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, MCQ questions हैं, उसके बारे में जान सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लाइव सेशन को स्टार्ट करने से पहले हमारे Telegram group, Instagram account, Twitter handle और फेसबुक पेज का लिंक बच्चों आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप वहां से जाके हमें इन सोशल मीडिया के अकाउंट से फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो भी क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, जैसे मान लीजिए पहला प्रश्न है कि रोमन साम्राज्य के अंतर्गत कौन से क्षेत्र आते थे, ठीक है, ये तो मैंने आपको प्रश्न बता दिया। अब इसके ऑप्शन है यूरोप का क्षेत्र, पश्चिमी एशिया का क्षेत्र, उत्तरी अफ्रीका का क्षेत्र या फिर उपरोक्त सभी। तो जब मैंने ये सारे ऑप्शन बता दिए तो इसके बाद आपको अपना आंसर भी कमेंट बॉक्स में लाइव सेशन में आपको आंसर देना है ताकि आपको भी पता चल जाए कि आपने क्या तैयारी इस चैप्टर से कर रखी है, ठीक है। तो ये जो है क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है कि रोमन साम्राज्य के अंतर्गत कौन सा क्षेत्र आता है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन फोर्थ, उपरोक्त सभी, यानी कि यूरोप, पश्चिमी एशिया और उत्तरी अफ्रीका, ये तीनों सही हैं, ठीक है। ये पहला प्रश्न हो गया। दूसरा प्रश्न है पैपाइरस क्या है। दूसरा प्रश्न, पैपाइरस क्या होता है? एक पत्थर है या एक पौधा है, एक नदी का नाम है या फिर एक ग्रंथ का नाम है। तो पैपाइरस जो है वो एक पौधे का नाम है, ठीक है। तो ऑप्शन सेकंड आपका यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर थर्ड है रोमन साम्राज्य के राजनीतिक इतिहास के प्रमुख खिलाड़ी कौन से हैं? क्या वो सम्राट होता है, क्या वो अभिजात होता है, सेना होता है या फिर उपरोक्त सभी है। तो रोमन साम्राज्य के इतिहास के प्रमुख खिलाड़ी खिलाड़ी जो हैं वो उपरोक्त सभी हैं, यानी कि सम्राट, अभिजात वर्ग और सेना। तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर देखिए फोर है रोमन साम्राज्य की जो आधुनिक विशेषता है, यानी कि जो वर्तमान में भी उसकी विशेषता है रोमन साम्राज्य की, वो क्या है? एकल परिवार की पद्धति, संयुक्त परिवार की पद्धति, ए और बी दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो रोमन साम्राज्य की जो आधुनिक विशेषता है वो है एकल परिवार की पद्धति। कौन सी? एकल परिवार की पद्धति। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पर सही है, ठीक है।
अगला देखिए क्वेश्चन नंबर फाइव है कि प्रथम सम्राट जो हुए थे जिनका नाम था ऑगस्टस, इन्होंने 27 ईसा पूर्व में जो राज्य स्थापित किया था उसे क्या कहा जाता था? प्रिंसिपेट, सीनेट, टीसीफून या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सम्राट ऑगस्टस के द्वारा 27 ईसा पूर्व में जो राज्य स्थापित किए गए उन्हें प्रिंसिपेट कहा जाता था, उन्हें प्रिंसिपेट कहा जाता था। ठीक है, अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स, एम्फोरा शब्द जो है यह किससे संबंधित है? आपके सामने ऑप्शन है यातायात के साधन से, मटके या कंटेनर से, लेखन सामग्री से या फिर इनमें से कोई नहीं। तो एम्फोरा शब्द जो है वो मटके या कंटेनर से संबंधित है, जिससे, जिसमें जो जैतून का तेल था और अंगूरी जो शराब हुआ करती थी उसका व्यापार किया जाता था इसके द्वारा। अगला है क्वेश्चन नंबर सेवन, स्पेन जो था यह किसके व्यापार के लिए प्रसिद्ध था? धातु, शराब, जैतून का तेल, इनमें से कोई नहीं। तो स्पेन जो था वो जैतून के तेल के लिए काफ़ी प्रसिद्ध था। किसके लिए स्पेन प्रसिद्ध था? जैतून के तेल के लिए। क्वेश्चन नंबर एट, रोमन साम्राज्य में जो अंगूरी शराब थी और जैतून के तेल का जो व्यापार था किन देशों से अधिक होता था? दक्षिण एशिया और तुर्की से, सीरिया और फिलिस्तीन से, अमेरिका और भारत से, भूमध्य सागरीय और अफ्रीकी देश से। तो रोमन साम्राज्य में अंगूरी शराब और जैतून के तेल का व्यापार जो था वो भूमध्य सागरीय और जो अफ्रीकी देश थे इनसे ज़्यादा होता था। ठीक है, अब देखिए एक और क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नाइन। अब यहाँ पे इसे थोड़ा चेंज कर दिया गया है। क्या है देखिए, रोमन साम्राज्य में परिवर्ती पाँचवीं शताब्दी और छठी शताब्दी में अंगूरी शराब और जैतून के तेल का व्यापार किन देशों से अधिक होने लगा था? यानी कि परिवर्ती पाँचवीं और छठी शताब्दी में ऐसे कौन से देश थे जिनसे अंगूरी शराब और जैतून के तेल का व्यापार अधिक होने लगा? पहला है दक्षिण एशिया और तुर्की, सीरिया और फिलिस्तीन, भूमध्य सागरीय देश और अमेरिका। ये तो वो देश थे जिनसे पहले ज़्यादा होता था शुरुआती दौर में, लेकिन पाँचवीं और छठी शताब्दी में किससे होने लगा था? ए और बी दोनों। ये वाला आपका जो ऑप्शन है ये सही है, यानी कि इसका जो व्यापार था वो दक्षिणी एशिया और तुर्की, सीरिया और फिलिस्तीन से ज़्यादा होने लगा था। ठीक है, तो इस संदर्भ में क्वेश्चन नंबर नाइन का जो ऑप्शन फोर्थ है ए और बी दोनों, ये आपका सही है। ठीक है बच्चों, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर टेन, रोमन समाज में जो पारिवारिक स्थिति होती थी इसके संदर्भ में उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है? पहला, एकल परिवार का समाज में चलन होता था, सही है। बड़ा पुत्र और बड़ा भाई अपने पिता के साथ नहीं रहता था, ये भी सही है। पिता का राज्य पुत्र को मिलता था, चाहे वह नैसर्गिक हो या फिर यादृच्छिक सेना भी इस सिद्धांत को मानती थी, ये भी सही है। तो रोमन साम्राज्य में पारिवारिक स्थिति के संदर्भ में उपरोक्त सभी कथन यहाँ पे सही हैं। तो आपका ऑप्शन फोर्थ क्वेश्चन नंबर टेन का ये सही है। ठीक है बच्चों, अब देखिए, अब यहाँ पे आ रहा है इम्पोर्टेंट प्रश्न। ठीक है, क्वेश्चन नंबर इलेवन, समाज में महिलाओं की स्थिति के बारे में निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और सही विकल्प का चुनाव कीजिए। इस तरह के जो प्रश्न है बच्चों वो आपके एग्जाम में अवश्य पूछे जाते हैं कि आपको कथन दे दिए जाएंगे और कहेंगे कि इनमें से कौन सा सही विकल्प है, आप बताइए। तो पहला, पहला पॉइंट, महिला के विवाह के दौरान जो उसे दहेज मिलता था वो उसके पति के पास रहता था, लेकिन पत्नी अभी भी अपने पिता की संपत्ति पर पूर्ण अधिकार रखती थी और पिता के मरने के बाद पुत्री उस संपत्ति का हस्तांतरण स्वतंत्र रूप से अपने पास कर सकती थी। ठीक है। दूसरा, तलाक देने के लिए पति और पत्नी को आपस में विवाह भंग करने की सूचना देना ही काफ़ी था, यानी कि उस समय तलाक देना काफ़ी आसान होता था। ठीक है। तीसरा है, पुरुष 28, 29, 30, 32 की आयु में विवाह किया करते थे, जबकि लड़कियों की शादी 16, 18, 22, 23 में, 22, 23 की साल में साल की आयु में हो जाती थी, जो कि समाज में एक गलत निर्देश देता है। यानी कि लड़कों की आयु 32 है, लड़की की आयु 22 है, टोटल 10 साल की अगर आयु में डिफरेंस है तो दोनों की सोच में काफ़ी फ़र्क आ जाता है। ठीक है। और चौथा पॉइंट है कि उस समय समाज में पति अपनी पत्नियों को सम्मान दिया करते थे। ठीक है। अब देखिए, ये तो हो गए ऑप्शन, अब इसमें से विकल्प पूछेगा कौन सा सही है। तो पहला, तीसरा और चौथा, ये तीनों को पॉइंट सही हैं। पहला, चौथा और तीसरा ये सही है। पहला, दूसरा और तीसरा ये तीनों सही हैं, या फिर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा ये चारों ही कथन सही हैं। तो देखिए, ये वाला जो कथन है ऑप्शन फोर्थ, पति अपनी पत्नियों को काफ़ी सम्मान देते थे, ये वाला कथन है जो गलत है। तो इसके देखते हुए जो ऑप्शन थर्ड है, पहला, दूसरा और तीसरा, ये तीनों कथन आपके सही हो जाएंगे। तो ऑप्शन थर्ड जो है इसका, पहला, दूसरा और तीसरा, ये वाला आपका सही आंसर बनेगा। ठीक है।
तो आई होप आपको क्वेश्चन नंबर 11 समझ में आ गया होगा। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 12, निम्नलिखित में से किसे रोमन साम्राज्य का हृदय कहा जाता है? लाल सागर को, कैस्पियन सागर को, काले सागर को या फिर भूमध्य सागर को? तो रोमन साम्राज्य का जो हृदय है वो भूमध्य सागर को कहा जाता है। ऑप्शन फोर्थ आपका यहाँ पर सही है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 13 है कि पांडुलिपि से क्या अभिप्राय है? हाथ से लिखी हुई पुस्तक या फिर लिपि, अभिलेख, इनमें से कोई नहीं। तो पांडुलिपियां जो होती थी वो हाथों से लिखी हुई पुस्तक हुआ करती थी या फिर पेज होते थे। ठीक है, तो ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पर सही है। अगला क्वेश्चन नंबर 14, ईसाई धर्म, ईसाई धर्म रोमन साम्राज्य का राजकीय धर्म कब बना था? पहली शताब्दी ईसा पूर्व में, सॉरी पहली शताब्दी में, चौथी शताब्दी, दूसरी शताब्दी या फिर तीसरी शताब्दी। तो ईसाई धर्म रोमन साम्राज्य का राजकीय धर्म चौथी शताब्दी ईस्वी में बना था। तो ऑप्शन सेकंड आपका यहाँ पर सही हो जाता है। ठीक है, फिर क्वेश्चन नंबर 15, तीसरी शताब्दी के संकट के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला, ईरान के ससानी वंश के बार बार आक्रमण हुए थे और तकरीबन 27 वर्षों में 25 सम्राट हुए थे। ठीक है, दूसरा है 225 ईस्वी में ससानी वंश के शापूर प्रथम ने लगभग 60,000 रोमन सेना का सफाया कर दिया था। रोम की पूर्वी राजधानी एंटियोक पर इसने अधिकार कर लिया था। ठीक है, तीसरा, रोमवासी जो ये आक्रमण हुआ करते थे, इन आक्रमणकारियों को विदेशी बर्बर कहा करते थे। और तीसरा फोर्थ है उपरोक्त सभी। तो तीसरी शताब्दी के संकट के बारे में उपरोक्त सभी जो कथन है ये यहाँ पर इसके सही हैं। ठीक है बच्चों, तो आई होप अभी तक के ये जो 15 प्रश्न मैंने आपको समझाए हैं ये सभी प्रश्न आपको अच्छे से समझ में आ गए होंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्नों की तरफ। अगला है क्वेश्चन नंबर 16, रोमन साम्राज्य में जो श्रमिक हुआ करते थे इन पर नियंत्रण कैसे रखा जाता था? श्रमिकों को समूह में रखते थे, जंजीर डालकर रखते थे, दागा दाना यानी कि ये अगर ऋण अपना या फिर जो पैसे वगैरह लेते थे उसे नहीं चुका पाते थे तो इन्हें गोली मार दिया जाता था, और उपरोक्त सभी। तो रोमन साम्राज्य में उपरोक्त सभी तरीकों से यानी कि समूह में बनाकर, एक इनके पैरों हाथों में जंजीर डालकर और दाग कर इन पर नियंत्रण रखा जाता था। तो ऑप्शन फोर्थ आपका सही है। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर 17, ऐसे प्रश्न जो होते हैं ये अक्सर करके ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। देखिए क्या प्रश्न है, रोमन साम्राज्य में दासों पर नियंत्रण रखने के लिए दिए गए लेखकों के विचार पढ़ें और सही विकल्प का चुनाव कीजिए। पहले लेखक हैं कोलुमेला। दस दस श्रमिकों के समूह बनाने की सिफारिश की, सिफारिश की थी इन्होंने और यह दावा किया था इन छोटे समूहों में यह बताना अपेक्षाकृत आसान होता है कि उनमें कौन काम कर रहा है और कौन काम चोरी कर रहा है। दूसरे लेखक हैं प्लिनी। ये कहते हैं कि 10 समूहों के प्रयोग, प्रयोग की यह कहा कि यह उत्पादन आयोजित करने का सबसे खराब तरीका है, क्योंकि इस प्रकार अलग-अलग समूहों में काम करने वाले दासों को आमतौर पर पैरों में जंजीर डालकर रखा जाता था, ठीक है। तो ये कोलुमेला और प्लिनी के ये जो विचार है वो हमें यहाँ पे पता चले। अब हमें बताना है जो विकल्प दिए हुए हैं ये बताना है कि इनमें से कौन सा कथन सही है। पहला और दूसरा ये दोनों ही कथन सही हैं, केवल पहला सही है, केवल दूसरा सही है, या फिर दोनों ही गलत हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन फर्स्ट है कि कोलुमेला और जो प्लिनी है इन दोनों के ही जो कथन है वो दोनों ही सही है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका यहाँ पर सही है, ठीक है। आई होप समझ गए होंगे। क्वेश्चन नंबर 18 है, इतिहासकार टैसिटस ने प्रारंभिक सामाजिक समूहों को किस तरह विभाजित किया था? पहला है कि अभिजात वर्ग में सेनेटर और अश्वरोही हुआ करते थे, मध्यम वर्ग में नौकरशाही और बड़े-बड़े सौदागर और सेना हुआ करते थे और किसान होते थे। तीसरा है जो निम्नतम वर्ग था इसमें ग्रामीण श्रमिक होते थे और मतलब आखिरी ऑप्शन है कि उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर है उपरोक्त सभी, ठीक है। तो यानी कि अभिजात वर्ग, मध्यम वर्ग और निम्नतम वर्ग में जो श्रेणी बताई गई है, जो लोग सम्मिलित बताए गए हैं वो सही है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 19, सोने पर आधारित नई जो मौद्रिक प्रणाली थी वो किसके द्वारा शुरू करवाई गई थी? कोलुमेला, प्लिनी, कॉन्स्टेंटाइन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो सोने पर आधारित नई मौद्रिक प्रणाली जो थी वो कॉन्स्टेंटाइन के द्वारा शुरुआत की गई थी, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 20 है, सॉलिडस नामक का जो एक नया सिक्का था जो कि लगभग 4.5 ग्राम यानी कि 4.5 ग्राम का सोने का बना हुआ था, यह सिक्का रोमन साम्राज्य में समाप्त होने के बाद भी चलता रहा। यह कार्य किसके द्वारा किया गया था? सम्राट डायोक्लीशियन, सम्राट ऑगस्टस, कोलुमेला या फिर कॉन्स्टेंटाइन। तो इसका भी जो आंसर है वो है कॉन्स्टेंटाइन के द्वारा यह कार्य किया गया था, ठीक है।
अगला क्वेश्चन नंबर 21, अरब प्रदेश से शुरू होने वाले इस्लाम के विस्तार को प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे बड़ी डैश कहा जाता है। राजनीतिक क्रांति, आर्थिक क्रांति, सांस्कृतिक क्रांति या फिर इनमें से कोई नहीं। तो अरब प्रदेश से शुरू होने वाले इस्लाम के विस्तार को प्राचीन विश्व इतिहास में प्राचीन विश्व इतिहास की सबसे बड़ी राजनीतिक क्रांति कहा जाता है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका बच्चों यहाँ पर सही है। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 22 है, यूनान और रोम वासियों की पारंपरिक रूप से बहुदेववादी थे, इस बारे में कौन सा कथन सही है? ये लोग अनेक पंथों एवं उपासना पद्धतियों में विश्वास रखा करते थे, सही है। जुपिटर, जूनो, मिनर्वा और ये मार्स की पूजा किया करते थे, ये भी सही है। अनेक रोमन इतालवी देवों और यूनानी तथा पूर्वी देवी देवताओं की ये पूजा किया करते थे, ये भी सही है। और उपरोक्त सभी। तो यूनान और रोमवासियों की ये पारंपरिक रूप से बहुदेववादी थे, इस बारे में उपरोक्त सभी कथन यहाँ पे बच्चों आपके सही हैं। तो ऑप्शन फोर्थ यहाँ पे आपका सही है। ठीक है, अगला देखिए क्वेश्चन नंबर 23 है, कॉन्स्टेंटाइन के द्वारा स्थापित की गई नई राजधानी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प, देखिए निम्नलिखित में से कथनों को पढ़िए और फिर विकल्प, सही विकल्प का चुनाव कीजिए। तो कथन देखिए यहाँ पे दिए हुए हैं, ये चार कथन है। पहला, नई राजधानी कुस्तुनतुनिया थी, मतलब इसका निर्माण करवाया गया। वर्तमान तुर्की में आजकल इस्तांबुल नगर बसा हुआ है, पहले इसे बाइजेंटाइन कहा जाता था, सही है। तीसरा है, यह नई राजधानी तीनों ओर समुद्र से घिरी हुई होती थी, ये भी सही है। फोर्थ है, नई राजधानी के लिए नई सेनेट की ज़रूरत थी, इसलिए चौथी शताब्दी में शासक वर्गों का विकास तेजी से हुआ था, ये भी सही है। तो ये तो चार कथन हो गए। अब विकल्प यहाँ पे देखिए कौन सा सही है, हमें वो चुनना है। पहला, पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा ये सही है। दूसरा, पहला, दूसरा, तीसरा सही है। तीसरा, पहला मतलब वन फोर थ्री सही है। चौथा वन टू फोर सही है। तो इसके बारे में जो पहला पॉइंट है एक दो तीन चार, यानी कि वन टू थ्री फोर, ये चारों ही कथन जो हैं वो यहाँ पर सही है। तो ऑप्शन फर्स्ट आपका सही है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थर्टी, ट्वेंटी थ्री का जो ऑप्शन फर्स्ट है ये आपका सही है। ठीक है, तो इस तरह से यहाँ पे जो आपकी इस चैप्टर से संबंधित जो भी मोस्ट इम्पॉर्टेंट प्रश्न थे वो यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। एंड आई होप बच्चों आपको आज की इस लाइव सेशन के इस वीडियो के माध्यम से इस चैप्टर से संबंधित ये जितने भी प्रश्न थे वो आपको समझ में आ गए होंगे। और आशा करता हूँ कि इस वीडियो को आपने अभी सभी अपने सभी दोस्तों के साथ में ज़रूर शेयर भी किया होगा। अगर अभी तक भी नहीं किया है तो वीडियो को देखने के बाद आपको समझ में आ ही गया होगा कि वीडियो किस तरह से बनाई गई है और जो समझाने का तरीका है, अगर उसमें कोई कमी रह गई हो, अगर आपको लगता है कि सर को थोड़ा इस तरह से समझाना चाहिए, तो आप वो भी मुझे बता दीजिए ताकि मैं अपनी वीडियो में और भी अच्छा इम्प्रूवमेंट कर सकूं आपको समझाने के लिए। तो आशा करता हूँ बच्चों वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और हमारे जो सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं, खास करके टेलीग्राम ग्रुप, इसको ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलेंगे अगली वीडियो में अगले चैप्टर के most important MCQ question answer की वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप पढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।